Hello, good morning student, welcome back to e classes. देखिए बच्चों, इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं एक कविता, हिंदी पाठ्य पुस्तक की कविता। कविता का नाम है नानी की निशानी। तो देखिए बच्चों, पिछले वीडियो में मैंने इसके फ़र्स्ट पेज जो दिया था इस कविता का, उसकी अच्छे से रीडिंग भी कर लिए थे और इसको समझा भी दिया था इसका भावार्थ। अब देखिए इसके बाद में हम पढ़ेंगे, यूँ तो मिले कई उपहार, इसमें झलके नानी का प्यार। एक बच्ची क्या कहती है कि मुझे ऐसे तो बहुत सारे उपहार यानी भेंट या गिफ्ट मिले, लेकिन जो नानी ने दी है उसमें नानी का प्यार झलकता है। यह सहेली सबसे पुरानी है। यानी अपने नानी को क्या कहती है कि ये जो मेरी सहेली है वह सबसे पुरानी है, कभी नहीं करती मनमानी। यानी ये मेरी जो सहेली अपने नानी को जो अपनी सहेली बताती है वह अपनी मनमानी कभी नहीं करती, मैं जो कहती हूँ मेरी बात हमेशा मानती है, जो मन में आए वो कभी नहीं करती। यूँ तो है खिलौनों का अंबार। एक बच्ची क्या कहती है कि मेरे पास तो बहुत सारे खिलौनों का ढेर है, पर यह मेरा जीवन आधार है, यानी इस पर मेरा जीवन टिका हुआ है। ऐसा क्यों कहा? क्योंकि वह उसके मम्मी की मम्मी होती है, इसके लिए इस पर मेरा जीवन आधार टिका हुआ है, क्योंकि यह मुझे सबसे प्यारी लगती है और यह मेरी नानी है। इस पर करूँ मैं कविता कहानी। वह लड़की क्या कहती है कि इस पर मैं कुछ कविता भी कर सकती हूँ या कहानी भी कर सकती हूँ, छोड़ के अपनी हर शैतानी, यानी मैं इसके लिए अपनी हर शैतानी या हर बदमाशीगिरी छोड़ सकती हूँ। किसके लिए? अपनी नानी के लिए। तो समझ में आ गया गुड़िया किसकी निशानी है? गुड़िया नानी की निशानी है। तो देखिए बच्चों, इस वीडियो में आपका ये नानी की निशानी कविता का अर्थ हमने अच्छे से आपको समझा दिया। इसका सार है कि इस कविता में नानी द्वारा दी गई गुड़िया के प्रति एक बच्ची का प्रेम दर्शाया गया है। बच्चों को खिलौने बहुत पसंद होते हैं, विशेषकर लड़कियों को गुड़िया बहुत अच्छी लगती है। दादी और नानी बच्चों को बहुत पसंद होती है क्योंकि वे प्यार भी खूब करती है। जैसे आपकी दादी या नानी जो होगी वो आपसे बहुत प्यार करती है कि नहीं, वैसे ही और आप भी, जैसे आपकी मम्मा कोई बात नहीं सुनते पर आपकी दादी और नानी जो रहते हैं वो आपकी हर बात सुनते हैं और आपके लिए बहुत सारे खिलौने खरीद कर लाते, मन चाहे उपकार भी देते हैं। तो देखिए बच्चों, नानी द्वारा दी गई सजी सजाई जापानी गुड़िया की सुंदरता का इस कविता में वर्णन किया गया है। तो देखिए बच्चों, इस कविता में कुछ कठिन शब्दार्थ आए हैं, जैसे निशानी। तो ये आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। निशानी का मतलब होता है यादगार चीज़ें। ठानी का मतलब होता है निश्चय किया। फिर है सुहानी। सुहानी यानी होता है पसंद आने वाली। इसके बाद दिया है उपहार। उपहार का मतलब क्या होता है? भेंट, जो आपको गिफ्ट में गिफ्ट मिलते हैं ना बर्थडे वगैरह में, वो वाले। फिर है झलके। झलके का मतलब दिखाई दे। फिर है मनमानी। मनमानी यानी जो मन में आए। फिर है अंबार। अंबार का मतलब होता है ढेर। जीवन आधार यानी जीवन जिस पर टीका हो। तो देखिए बच्चों, इस ये कविता आपको का उद्देश्य है कि बच्चों की खिलौनों से जो खेलने की प्रवृत्ति होती है वो कोमल व्यवहार को स्पष्ट करती है। जैसे कि बच्चे अपने दादी नानी की बातें बहुत अच्छे से सुनते हैं और उनकी बात मानते हैं। इसके लिए यहाँ पर इस कविता को दिया गया है और इसके मौखिक क्वेश्चन के भी आंसर आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे। Thank you.